Hello friends, social science के अपने लास्ट वीडियो में हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ा था। हम अपने आज की वीडियो में बात करेंगे मेसोपोटामिया की सभ्यता। ठीक है, ये दूसरी सभ्यता है और बहुत इंपॉर्टेंट सभ्यता है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि मेसोपोटामिया का अर्थ क्या होता है। तो देखिए, मेसोपोटामिया जो शब्द है वो ग्रीक भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का शब्द है? तो ग्रीक भाषा का ये शब्द है, जिसका अर्थ क्या होता है? तो दो नदियों के बीच का क्षेत्र या दो नदियों के बीच की भूमि। ठीक है, ये क्या कहलाती है? मेसोपोटामिया कहलाती है। और यह सभ्यता किन नदियों के बीच में विकसित हुई? तो दजला और फरात नदियां हैं, इनके बीच में यह सभ्यता विकसित हुई थी, इसलिए कहा जाता है दो नदियों के बीच का क्षेत्र। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना कि मेसोपोटामिया के बारे में लिखने को आएगा तो आपको लिखना है कि मेसोपोटामिया शब्द ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है दो नदियों के बीच की भूमि। और मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है वो दजला और फरात नदियों के बीच में विकसित हुई थी। इस क्षेत्र में तीन सभ्यताओं का विकास हुआ था, जिन्हें सम्मिलित रूप से मेसोपोटामिया का नाम दिया गया। ठीक है, तो ये जो दजला और फरात नदियां हैं, यहाँ पर क्या हुआ था? तीन सभ्यताओं का विकास हुआ था, जैसे सम्मिलित रूप से हम क्या कहते हैं? तो मेसोपोटामिया की सभ्यता कहते हैं। कौन कौन सी ये सभ्यताएं थी? तो पहली थी सुमेरिया की सभ्यता, दूसरी है बेबीलोनिया की सभ्यता और तीसरी है असीरिया की सभ्यता। ठीक है, इन तीनों सभ्यताओं को सम्मिलित रूप से हम लोग मेसोपोटामिया की सभ्यता कहते हैं। अब मेसोपोटामिया सभ्यता की विशेषताएं देख लेते हैं, ये काफ़ी पूछा जाता है। ठीक है, तो विशेषताएं आपको सारी सभ्यताओं की याद रखनी है। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे सामाजिक जीवन की, कि मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है इसमें सामाजिक जीवन कैसा था। तो इस सभ्यता में जो राजा होता है वो पृथ्वी पर देवताओं का प्रतिनिधि माना जाता था। मध्यम वर्ग में जमींदार, व्यापारी आदि थे। दासों की स्थिति सबसे नीचे थी, यानी कि जो समाज था वो तीन वर्गों में विभाजित था। ठीक है, अगर हम सामाजिक जीवन की बात करें मेसोपोटामिया में, तो सामाजिक जीवन जो था वो तीन भागों में विभाजित था, जिसमें जो प्रथम वर्ग था वो उसमें पुरोहित और बड़े अधिकारी आ जाते थे। ठीक है, जो बड़े-बड़े पुरोहित हैं या जो बड़े अधिकारी हैं वो प्रथम वर्ग में आते थे। द्वितीय वर्ग में जो बड़े-बड़े व्यापारी हैं या जमींदार हैं वो आ जाते हैं, जबकि तृतीय वर्ग में जो दास होते हैं और जो श्रमिक होते हैं उन्हें रखा जाता था। ठीक है, तो समाज जो है वो तीन वर्गों में विभाजित था। पहले वर्ग में पुरोहित और बड़े अधिकारी आते थे, दूसरे में व्यापारी और जमींदार आते थे, जबकि तीसरे में दास और श्रमिक आते थे। और इस सभ्यता में जो राजा होते हैं उन्हें क्या माना जाता है? तो भगवान का प्रतिनिधि माना जाता है। ठीक है, जो देवी देवता होते हैं उनका प्रतिनिधि उन्हें माना जाता था। मध्यम वर्ग में जमींदार और व्यापारी आते थे और दासों की स्थिति सबसे नीचे थी। ठीक है, तो ये बात होगी सामाजिक जीवन की। अब हम बात कर लेते हैं आर्थिक जीवन की, कि आर्थिक जीवन कैसा था इनका। तो सबसे पहले आर्थिक जीवन में कृषि और पशुपालन की हम बात करेंगे। इस सभ्यता के लोगों का प्रमुख व्यवसाय कृषि था। ठीक है, तो प्रमुख व्यवसाय क्या था इनका? कृषि था। कृषि को बढ़ावा देने के लिए बड़े-बड़े बांध बनाए गए, नहरों का निर्माण किया गया। किसान जो थे वो भूमि की जुताई हल से करते थे। ठीक है, तो उस समय इतनी मशीनें वगैरह तो थी नहीं, इतना विकास तो हुआ नहीं था, तो वो हलों की सहायता से जुताई करते थे। और इस सभ्यता में जो कृषि है वो प्रमुख व्यवसाय था लोगों का, और कृषि को बढ़ावा देने के लिए बड़े-बड़े बांध बनाए गए थे, नदियां बनाई गई थी, नहरों का निर्माण किया गया था। ठीक है, तो ये हो गया कृषि और पशुपालन के बारे में आर्थिक जीवन में।
आर्थिक जीवन में जो दूसरी हेडिंग है वो है व्यापार की। व्यापार की अगर हम बात करें तो व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी थी। व्यापार दूर दूर से देशों के साथ किया जाता था, ठीक है, जो व्यापार चलता था वो दूर दूर जो देश होते थे उनके साथ भी व्यापार किया जाता था। इस सभ्यता के लोग अनाज, खजूर, ऊनी वस्त्र आदि मिस्र व भारत ले जाते थे, सूती वस्त्र बनाकर व्यापार करते थे, ठीक है। तो जो ये व्यापार करते थे मेसोपोटामिया के लोग, तो ये क्या करते थे, तो अनाज है, खजूर है, ऊनी वस्त्र है, तो इन्हें मिस्र में या जो दूसरे देश हैं जैसे भारत है या और अन्य देश हैं, तो वहाँ पर ये ले जाते थे, वहाँ पर बेचते वगैरह थे, ठीक है, तो उससे लाभ कमाते थे और सूती वस्त्र बनाकर ये व्यापार करते थे, ठीक है। तो व्यापार के बारे में आपको ये लिखना है कि व्यापार की स्थिति काफ़ी अच्छी थी। ये लोग दूर दूर के जो देश होते हैं उनसे व्यापार करते थे, सूती वस्त्र बनाकर बेचते थे, ऊनी वस्त्र है, खजूर है, अनाज है, इन सबको ले जाके बेचते थे। धार्मिक जीवन की अगर हम बात करें तो धार्मिक जीवन में ये लोग जो थे वो अनेक देवी देवताओं में विश्वास रखते थे। प्राकृतिक शक्तियों में ये लोग सूर्य व चंद्रमा की पूजा करते थे, ठीक है। तो प्राकृतिक चीज़ों में सूर्य और चंद्रमा की पूजा करते थे, बाकी इनके और भी कई देवते देवी देवता थे, ठीक है। तो ये बात हो गई धार्मिक जीवन की। अब नेक्स्ट पॉइंट है लेखन कला। लेखन कला की अगर हम बात करें तो इस सभ्यता के लोगों को लेखन कला का भी ज्ञान था, ठीक है। तो लेखन कला भी इनकी अच्छी खासी विकसित थी, उसका भी इन्हें ज्ञान था। इनकी जो लिपि थी वो कीलाकार लिपि थी, ठीक है। इनकी लिपि कौन सी थी, तो कीलाकार लिपि थी। इस लिपि का जो विकास है वो सुमेर में हुआ था, ठीक है। तो इनकी लिपि को हम क्या कहते थे, तो कीलाकार लिपि इनकी लिपि कहलाती थी। जैसे अपनी क्या देवनागरी कहलाती, तो इनकी जो लिपि थी वो कीलाकार लिपि थी। और इस लिपि का जो विकास था वो कहाँ पे हुआ था, तो सुमेर में हुआ था। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। अब हम ज्ञान विज्ञान की बात कर लेते हैं कि ज्ञान विज्ञान इनका कैसा था। विज्ञान के क्षेत्र में इनकी उपलब्धियां जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। इन्होंने दिन और रात्रि का हिसाब लगाकर पूरे दिन को 24 घंटों में बांट रखा था। 60 सेकंड का एक मिनट, 60 मिनट का एक घंटा का विभाजन सबसे पहले इन्होंने किया था, ठीक है। तो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी उस समय क्या मिला था, तो दिन और रात्रि का हिसाब इन्होंने लगा लिया था कि 24 घंटे का होता है, ठीक है। उसके बाद पूरे दिन को इन्होंने 24 घंटे में बांट लिया था। इन्होंने बताया था कि एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, जबकि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं। तो इसका विभाजन सबसे पहले कहाँ हुआ था, तो मेसोपोटामिया की सभ्यता में ही हुआ था। अब हम लोग जान लेते हैं, एक नंबर में पूछा जाता है कि जुगुरत क्या है, ठीक है। जुगुरात से आप क्या समझते हैं या जिगुरत से आप क्या समझते हैं, तो मेसोपोटामिया सभ्यता के अंतर्गत नगर में बने मंदिरों को जिगुरत कहा जाता है, ठीक है। मेसोपोटामिया सभ्यता के अंदर जो नगर होते हैं और उनमें जो भी मंदिर वगैरह बने होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो जिगुरत कहते हैं। ये चीज़ याद रखना, जिगुरत किसे कहते हैं, तो मेसोपोटामिया सभ्यता के अंदर जो नगर बने उनमें जो मंदिर बने होते हैं उन्हें जिगुरत कहा जाता है। एक ही नंबर में पूछा जाएगा आपसे। नीचे देखिए आपको चित्र देखने को मिल रहा होगा, इसमें आपको देखो ऐसा होता है जिगुरत, ठीक है। ये है आपका जिगुरात। और हम्बुराबी की विधि सहायता जो हम आगे पढ़ेंगे वो देखो ऐसी है, ठीक है। तो हम जान लेते हैं कि हम्बुराबी की विधि सहायता क्या है। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है हम्बुराबी की विधि सहायता, इसके बारे में भी काफी पूछा जाता है। तो बेबीलोन के एक संस्थापक थे, इनका नाम था हम्बुराबी। तो हम्बुराबी ने क्या किया, अपनी प्रजा के लिए एक विधि सहायता बनवाई। यह सहायता जीवन के पहलुओं को ध्यान में रखकर बनाई गई थी, ठीक है। तो जीवन के जो पहलू थे उन्हें ध्यान में रखकर ये बनाई गई थी।
इस कानून को हम्बुराबी की विधि संहिता कहते हैं। ठीक है, तो एक थे बेबीलोन के संस्थापक जिनका नाम क्या था, तो इनका नाम था हम्बुराबी। इन्होंने क्या किया, अपनी प्रजा के लिए एक विधि संहिता बनवाई। विधि संहिता से मतलब यह है कि जैसे आज के समय में जो संविधान है तो वैसे एक विधि संहिता थी, मतलब कानून की किताब कह सकते हैं। इसमें सारे कानून लिखे हुए थे कि अगर आप ये गलती करेंगे तो आपको ये सज़ा मिलेगी, अगर आप ये गलती करेंगे तो आपको ये सज़ा मिलेगी। ठीक है, एक तरीके से आप आईपीसी की धाराएं वगैरह जो होती हैं। तो सबसे पहले शुरुआत कहाँ से हुई थी उसकी, तो बेबीलोन के संस्थापक ने की थी, हम्बुराबी ने। ठीक है, तो सबसे पहले ये अपनी प्रजा के लिए लेके आए थे, फिर से और देशों में गई। ठीक है, तो ऐसे करके कानून की किताब बन के आ गई। तो ये था बेबीलोन के संस्थापक हम्बुराबी और ये थी इनकी विधि संहिता। तो इस कानून को हम क्या कहते हैं, तो हम्बुराबी की विधि संहिता कहते थे। हम्बुराबी को विश्व का प्रथम कानून बनाने वाला राजा भी कहा जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले किताब ये लेके आ गए थे पूरी कानून की, तो इसीलिए हम्बुराबी को क्या कहा जाता है, विश्व का प्रथम कानून बनाने वाला राजा भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये सारी विशेषताएं हो गई किसकी, मेसोपोटामिया की सभ्यता। अगर आप बात पूछी जाए कि मेसोपोटामिया की सभ्यता किस देश के आसपास विकसित हुई, तो ये हुई थी आपकी इराक के। ठीक है, इराक का पुराना नाम भी कह सकते हैं मेसोपोटामिया, और इसके आसपास की जो देश है वहाँ पर मेसोपोटामिया की सभ्यता विकसित हुई थी। ठीक है, तो वहीं पे है दजला और फरात नदी। ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अब हमारी जो नेक्स्ट सभ्यता है जो हमें पढ़नी है, जो हमारी तीसरी सभ्यता है, वो है आपकी मिस्र की सभ्यता। ठीक है, तो सिविलाइजेशन ऑफ इजिप्ट। तो मिस्र की सभ्यता देख लेते हैं, यहाँ पर आपको पिरामिड देखने को मिलेंगे, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो मिस्र सभ्यता का जो विकास है वो नील नदी के किनारे हुआ था, इसलिए मिस्र को नील नदी का वरदान कहते हैं। ये चीज़ याद रखना, ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि मिस्र की जो सभ्यता है वो किस नदी के आसपास विकसित हुई, मेसोपोटामिया की सभ्यता किस नदी के आसपास विकसित हुई, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता किस नदी के आसपास विकसित हुई। तो ऐसे करके क्वेश्चन बनते हैं। तो वैसे ही पूछेगा कि मिस्र सभ्यता जो है इसका विकास कहाँ हुआ था, तो इसका विकास नील नदी के किनारे हुआ था, इसलिए मिस्र को नील नदी का वरदान कहते हैं। देखिए पिरामिड ऐसे होते हैं, आपको पिरामिड देखने को मिल रहे होंगे, और ये इजिप्ट है, ठीक है, उसका मैप दिया गया है।
तो मिस्र सभ्यता की विशेषता में सबसे पहले हम बात करेंगे सामाजिक जीवन की। सामाजिक जीवन की अगर हम बात करें तो मिस्र में जो राजा होते हैं उन्हें फराओ कहते हैं। ये चीज़ याद रखना कि मिस्र में जो राजा होते हैं उन्हें हम किस नाम से जानते हैं, तो उन्हें फराओ कहा जाता था। मिस्र में जो समाज था वो तीन वर्गों में विभाजित था, जबकि कुछ इतिहासकार थे उन्होंने क्या किया, उस समाज को चार भागों में विभाजित किया। ठीक है, तो कहीं पर तीन भागों में विभाजित बताया गया कि तीन वर्ग होते थे, लेकिन इतिहासकार जो थे उन्होंने इसे चार भागों में विभाजित किया है। कौन कौन से वर्ग थे, तो पहला प्रथम वर्ग आता था। प्रथम वर्ग में कौन कौन आता है, तो राजा आते हैं और उसका जो राज परिवार है, ठीक है, मतलब राजा और उसका परिवार जो है वो प्रथम वर्ग में आएगा। द्वितीय वर्ग की बात करें तो द्वितीय वर्ग में जो सामंत होते हैं, जो पुरोहित होते हैं, वो आते हैं। तृतीय वर्ग की बात करें हम तो तृतीय वर्ग में जो बड़े व्यापारी होते हैं वो आ जाते हैं, जबकि जो लास्ट वर्ग है चतुर्थ वर्ग, इसमें दास और श्रमिक देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इतनी चीज़ याद रखना कि।
सामाजिक जीवन में क्या है कि मिस्र के जो राजा होते हैं उन्हें फराओ कहा जाता था। मिस्र का जो समाज था उसे तीन भागों में विभाजित किया गया, जबकि कुछ इतिहासकार थे उन्होंने इसे चार भागों में विभाजित किया, जिसमें प्रथम वर्ग में कौन आता है तो राजा आता है और उसका परिवार आता है। द्वितीय वर्ग में बड़े बड़े सामंत और पुरोहित आ जाते हैं। तृतीय वर्ग में व्यापारी आते हैं और जबकि चतुर्थ वर्ग में कौन आता है तो दास और श्रमिक आते हैं। दूसरा पॉइंट है शासन व्यवस्था। शासन व्यवस्था की अगर हम बात करें तो मिस्र में सम्राट को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था, ठीक है, मतलब राजा से ऊपर कोई नहीं, राजा ने जो डिसीजन ले लिया वही डिसीजन सर्वमान होगा, ठीक है। तो सर्वोच्च जो सत्ता होती है वो किसके पास है, वो सम्राट के पास है, उसका स्थान सबसे ऊपर है। मिस्र के राजाओं को फराओ कहा जाता है, हम लोग जान चुके हैं। यहाँ यही सेनापति और न्यायाधीश भी होता है, ठीक है। तो सेनापति का काम भी यही करता था और न्यायाधीश का काम भी यही करता था, ठीक है, जज भी यही था और सेनापति भी यही था। आर्थिक जीवन की अगर हम बात करें तो इसमें कृषि और पशुपालन आ जाएगा। मिस्र में जो खेती है वो नील नदी पर निर्भर थी, ठीक है। तो नील नदी के किनारे पे ये सभ्यता जो थी वो विकसित हुई थी मिस्र की। तो क्या था कि पूरी भी खेती जो थी वो सारी नील नदी पर डिपेंड थी। नील नदी के कारण भूमि जो थी वो उपजाऊ थी, गेहूं, जौ, कपास आदि की खेती होती थी। ये लोग पशुपालन भी करते थे, भेड़, बकरी, गाय, बैल, सुअर आदि पालते थे, ठीक है। कृषि और कृषि और पशुपालन की अगर हम बात करें तो मिस्र में जो खेती थी वो नील नदी पर डिपेंड करती थी। नील नदी के कारण जो यहाँ पर भूमि थी वो उपजाऊ थी, तो गौ, गेहूँ है, जौ है, कपास है, सभी फसलों की यहाँ पर खेती होती थी। पशुपालन भी ये करते थे, ठीक है, कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस, सुअर, ये सारी चीज़ें ये पालते थे। व्यापार की अगर हम बात करें तो मिस्र में ना पाई जाने वाली वस्तुएं प्राप्त करने के लिए ये लोग विदेशी पड़ोसियों के साथ व्यापार करते थे। इत्र, रंग, मसाले आदि भारत से भेजे जाते थे, ठीक है। मतलब जो चीज़ें यहाँ पर हो रही वो तो हो ही रही हैं, ठीक है, उसे ये लोग एक्सपोर्ट कर देते होंगे, और जो चीज़ें मिस्र में नहीं होती हैं उसे ये क्या करते थे, इम्पोर्ट करते थे, यानी कि दूसरे देशों से इसे मंगाते थे। जैसे इत्र है, रंग है, मसाले, ये तो भारत से ये लोग इम्पोर्ट करते थे क्योंकि मसाले भारत में फेमस थे। तो मसाले है, इत्र है, रंग वगैरह, तो ये भारत से मंगाते थे या दूसरे देशों से मंगाते थे, और जबकि इनके देशों में जो चीज़ें होती हैं उसे वो क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे। व्यापार की बात हो गई। अब हम बात कर लेते हैं धार्मिक जीवन की। धार्मिक जीवन की अगर हम बात करें तो मिस्र निवासियों के प्रमुख देवता सूर्य थे, ठीक है। तो मुख्य देवता कौन थे, सूर्य थे, जिन्हें वे रे, रा, होरस नाम से जानते थे, ठीक है। तो जिन्हें वे क्या कहते थे, तो रे, रा और होरस नाम से इन्हें जानते थे। ये लोग नील नदी, चंद्रमा आदि देवी देवताओं की भी पूजा करते थे, क्योंकि नील नदी पर डिपेंड थे तो इसलिए नील नदी की भी पूजा करते थे, सूर्य देवता की पूजा करते थे, चंद्रमा की पूजा करते थे, यानी कह सकते हैं जो प्राकृतिक चीज़ें होती हैं उन्हें ये पूजते थे, ठीक है। तो ये धार्मिक जीवन के बारे में हो गया। और मिस्र का नाम आता है तो मम्मी का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जब कोई मर जाता था तो उसके शरीर में लेप वगैरह लगाते थे, फिर उसे पूरे शरीर को पट्टियों से बांध देते थे, ठीक है। तो ये मम्मी है, ठीक है, सेम उसी कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो ये चीज़ें वहाँ पर देखने को मिली हैं। अब हम बात कर लेते हैं मिस्र के पिरामिड की। देखिए पिरामिड बहुत पूछे जाता है, अगर मिस्र का नाम आएगा तो पिरामिड का नाम आप जरूर सुनेंगे। मिस्र को पिरामिडों का देश कहा जाता है, ये चीज़ याद रखना। मिस्र को क्या कहा जाता है, पिरामिडों का देश कहा जाता है। मिस्र के पिरामिडों में वहां के तत्कालीन राजाओं का सब सुरक्षित रखा गया। मिस्र के लोग सब पर एक विशेष लेप लगाते थे।
इससे सब सैकड़ों वर्षों तक नहीं सड़ता था। शवों की सुरक्षा के लिए पत्थरों की आकृति में आकृति बनाई गई, जिसे वे लोग पिरामिड कहते थे। पिरामिडों में रखे शवों को मम्मी कहा जाता था। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखना कि जो पिरामिड होते थे उसके अंदर जो भी सब रखे जाते थे उन्हें क्या कहते थे, उन्हें मम्मी कहा जाता था। और मिस्र क्या है, पिरामिडों का देश है। मिस्र में मिस्र के जो पिरामिड है वहाँ के तत्कालीन राजाओं का सब वहाँ पे सुरक्षित रखा गया। मतलब जो मम्मी वगैरह मिलती थी वो क्या आता है, ज़्यादातर मोस्टली जो राजा वगैरह होते थे वहाँ के उनके थे, ठीक है, क्योंकि उनके राजाओं का क्या करते थे, सब वो सुरक्षित रखते थे। उनके शरीर में एक विशेष प्रकार का लेप लगाते थे, फिर पट्टियों से बांध देते थे। इससे क्या होता था कि उनका जो सब होता था वो सड़ता नहीं था सैकड़ों वर्षों तक, ठीक है। और उसके बाद उस सबको वो क्या करते थे, एक त्रिकोणीय आकार की एक वो बनाते थे आकृति और उसके अंदर इसे रखते थे, जिसे पिरामिड कहा जाता था, ठीक है। और पिरामिड में जो सब रखे जाते थे उन्हें क्या कहते थे, उन्हें मम्मी कहा जाता था। सबसे बड़ा जो पिरामिड है वो कौन सा है, तो गीज़ा का पिरामिड। ये चीज़ याद रखना कि सबसे बड़ा पिरामिड कौन सा मिला है, तो उसे गीज़ा का पिरामिड कहते हैं, ठीक है। जो सबसे बड़ा पिरामिड है मिस्र का, उसे कहते हैं गीज़ा का पिरामिड। इससे लगभग 2560 ईस्वा पूर्व खुफू वंश के शासक फिरौन खुफू ने सबसे पहले बनवाया था। तो ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, ये नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो लेकिन याद रख लेना कि जो गीज़ा का पिरामिड था वो किसने बनवाया था, 2560 ईस्वी पूर्व में जो खुफू वंश के शासक थे फिरौन खुफू, इन्होंने सबसे पहले बनवाया था इसे, ठीक है। तो इसी के साथ मिस्र की जो सभ्यता है वो भी समाप्त होती है। अब हम बात करेंगे चीन की सभ्यता की। चीन की सभ्यता की बात कर लेते हैं, ये भी बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन। चीनी जो सभ्यता है वो हांगहो और यांगत्से क्यांग नदियों की घाटियों में विकसित हुई है। हांगहो नदी को चीन का शोक भी कहा जाता है, क्योंकि बाढ़ वगैरह बहुत आती होगी, बहुत लोग मरते हैं, बहुत लोग डूब जाते हैं, कई लोग बर्बाद हो जाते हैं, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, चीन का शोक कहा जाता है। तो ये चीज़ याद रखना, एक नंबर पर क्वेश्चन बनेगा कि चीन की जो सभ्यता है वो किन नदियों के बीच में विकसित हुई। तो चीनी सभ्यता जो है वो हांगहो और यांगत्से क्यांग नदियों की घाटियों में विकसित हुई थी। अब हम चीनी सभ्यता की विशेषताओं की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सामाजिक व्यवस्था की। समा सम्राट को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था, ठीक है, जो सम्राट होगा वो उससे क्या प्राप्त था, सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। चार वर्गों में जो समाज था वो विभाजित था। पहला जो वर्ग था वो था बुद्धिजीवी वर्ग, दूसरा था व्यापारियों का वर्ग, तीसरा था कारीगरों का वर्ग और चौथा था कृषक और जो मजदूर होते थे, श्रमिक वगैरह, उनका वर्ग, ठीक है। तो जो समाज है वो चार वर्गों में विभाजित था। पहले में बुद्धिजीवी वर्ग आ जाता था, दूसरे में व्यापारी वगैरह आ जाते हैं, तीसरे में कारीगर आ जाते हैं, जबकि चौथे में क्या है, जो कृषक होते हैं, जो मजदूर वगैरह होते हैं वो आ जाते हैं, दास वगैरह, ठीक है। तो ये चीनी सभ्यता की विशेषता होगी। और देख लेते हैं क्या पॉइंट्स हैं इसमें। अब हम बात कर लेते हैं आर्थिक जीवन की। तो यहाँ पर मुख्य व्यवसाय क्या था, कृषि था, ठीक है। ये लोग भी कृषि पर ज़्यादा डिपेंड थे। अधिकांश लोग कृषि करते थे। ज्वार, बाजरा, मक्का, गेहूं आदि की फसलें यहाँ पर होती थी। व्यापार की स्थिति भी काफ़ी अच्छी थी। ईरान व मेसोपोटामिया के साथ चीन के व्यापारिक संबंध थे, ठीक है। जो ईरान है और जो मेसोपोटामिया है इसके साथ क्या थे, चीन के व्यापारिक रिश्ते थे।
धार्मिक जीवन की अगर हम बात करें तो चीनी लोग जो थे वो अनेक देवी देवताओं को मानते थे। ये पूर्वजों और प्रकृति की उपासना करते थे, ठीक है। जो पूर्वज थे उनमें इनका विश्वास था और ये क्या करते थे, प्रकृति की पूजा करते थे। इनके प्रमुख देवता कौन थे? तो संगति। संगति का अर्थ होता है स्वर्ग के देवता, ठीक है। तो संगति का अर्थ होता है स्वर्ग के देवता, तो ये इन्हें पूजते थे। और भी कई देवी देवता थे इनके, ठीक है। स्थापत्य कला की अगर हम बात करें तो चीन की दीवार जो है वो विश्व के सात अजूबों में से एक है, जो कि इस सभ्यता की स्थापत्य कला का उदाहरण है, ठीक है। तो चीन की जो महान दीवार है जो 8850 किलोमीटर के लगभग फैली हुई है, ठीक है, तो उससे क्या पता चलता है, तो वो है क्या, स्थापत्य कला का एक उदाहरण है चीन की। चीन में भवन निर्माण की जो कला है वो चरमोत्कर्ष पर थी। चीन के लोगों में बड़े सुंदर राजमहल और मंदिर बनाए। इनमें पैगोड़ा मंदिर विश्व भर में प्रसिद्ध है, ठीक है। तो बौद्ध मंदिर होते थे जिन्हें क्या कहा जाता था, उन्हें पैगोड़ा नाम से जाना जाता है। एक नंबर में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पैगोड़ा क्या है, तो पैगोड़ा जो होते हैं वो बौद्ध मंदिर होते हैं जो चीन में पाए जाते हैं, ठीक है। चीन में बनाए गए जो बौद्ध मंदिर हैं वो पैगोड़ा कहलाते हैं। अब चीन सभ्यता की देन देख लेते हैं। हर सभ्यता से हमें कुछ ना कुछ चीज़ें मिली हैं, ठीक है। तो वैसे ही चीन से हमें क्या मिला है, तो कागज़, स्याही, बारूद, तोप, चीनी, चीनी मिट्टी के बर्तन, सौर पंचांग आदि, ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिली हैं, तो चीनी सभ्यता से मिली हैं, ठीक है। कागज़ का आविष्कार इन्होंने किया, स्याही का किया, बारूद बनाया इन्होंने, तोप बनाई, चीनी मिट्टी के बर्तन सबसे पहले यहाँ पे बने, सौर पंचांग आदि जो है वो भी यहाँ पर बना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें चीनी सभ्यता से मिली हैं। अब नोट करने वाली चीज़ क्या है जो एक एक नंबर में पूछ ली जाती है कि पिरामिड जो है वो किस देश की देन है, तो ये मिस्र की देन है, ठीक है। 2017 और 16 में पूछा गया है। फिर है कि पैगोड़ा क्या है, तो पैगोड़ा जो होते हैं वो बौद्ध मंदिर होते हैं जो चीन में पाए जाते हैं। फिर तीसरा है आपका कि कुतुबनुमा का आविष्कार कहाँ पर हुआ, तो ये चीन में हुआ था, ठीक है। तो कुतुबनुमा का आविष्कार कहाँ पर हुआ, चीन में हुआ था। एक तरीके से ये क्या होता है, तो ये दिशाएं बताता है, जैसे दिशा के लिए नहीं हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये कुतुबनुमा जो था वो भी क्या था, दिशा वगैरह बताता था। तो आप चीन की महान दीवार भी देख सकते हैं। देखिए चीन की महान दीवार ये बनी हुई है, पूरी पहाड़ों के ऊपर बना रखी है, और सोचिए बहुत पुराने समय की ये बनी हुई है, तो इसलिए विश्व के सात अजूबों में से एक है, ठीक है। कि उस समय इतने रिसोर्सेस नहीं थे, फिर भी देखिए कितनी अच्छी बना दी जो अभी तक टिकी हुई है। दूसरा पैगोड़ा, पैगोड़ा जो बौद्ध मंदिर होते थे, तो देखिए ऐसे बने होते थे, बड़े काफ़ी सुंदर हैं, ठीक है, इन्हें आप देख सकते हैं। तो ये पैगोड़ा कहलाते थे, ये बौद्ध मंदिर है जो चीन में पाए जाते थे, ठीक है। तो इसी के साथ ये टॉपिक आपका कंप्लीट होता है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जितनी भी सभ्यताएं थी आपकी कंप्लीट हो गई हैं, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much for watching this video.